हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं पंकज अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के बारे में। तो चलिए हम लोग देखते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होता है। वह प्रोनाउन जिनके लास्ट, जिनके अंत में सेल्फ या सेल्फ्स लगा रहता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस कहलाते हैं। इसका प्रयोग किस अर्थ में होता है? अपने आप को। इसका प्रयोग अपने आप को के अर्थ में होता है। इसे सेल्फ प्रोनाउंस भी कहा जाता है, जैसे myself, ourselves, yourself, yourselves, himself, herself, itself और देमसेल्फ। तो चलिए हम लोग रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को इस एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो आप लोग समझिए, इसमें लिखा है I hurt, मैंने चोट पहुंचाई, किसको? myself, स्वयं को। तो इसमें आप लोग देख रहे होंगे ये जो रिफ्लेक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यानी कि I hurt, मैंने चोट पहुंचाई, किसको? myself, तो स्वयं को। यानी कि यहाँ पर जो वर्क हुआ वो खुद ट्रांसफर होकर के हमारे ही ऊपर आ गया। यानी कि ये जो myself है ये किस तरह वर्क कर रहा है? वर्क को रिफ्लेक्ट करने का काम कर रहा है। चलिए हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है we hurt Ourselves, हमने अपने आप को चोट पहुंचाई, यानी कि जो चोट पहुंचाने का काम कर रहा है, हमने खुद को, अपने आप को चोट पहुंचाई। चलिए हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल को देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है you hurt, तुमने चोट पहुंचाई, किसको? yourselves, अपने आप को। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। इसमें है you hurt, तुमने चोट पहुंचाई, yourselves, अपने आप को। चलिए हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है? एवरीवन हर्ट्स himself, हर कोई खुद को चोट पहुंचाता है। इसमें आप लोग देख रहे होंगे एक होगा सब्जेक्ट और एक होगा वर्क, यानी कि जो वर्क हो रहा है वो इस सब्जेक्ट के ऊपर रिफ्लेक्ट हो जा रहा है। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। इसमें हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे एक टेबल बना है और ये टेबल किसके लिए है? रिफ्लेक्टिव प्रोनाउंस के लिए। अभी किस तरह के प्रोनाउन के लिए किस तरह का रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव केस हम लोग यूज करेंगे, चलिए हम लोग इसको देखते हैं। अब जैसे आई के लिए जो रिफ्लेक्सिव केस जाएगा वो क्या जाएगा? myself. आई के लिए जो रिफ्लेक्सिव केस जाएगा वो क्या होगा? myself. यही करेक्ट रिफ्लेक्सिव केस है। अगर आपको myself दे रहा है, अगर आपको, अगर आपको myself दे रहा है तो ए इनकरेक्ट होगा और जो करेक्ट होगा वो myself होगा। यानी कि अगर आई के लिए हमें रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की जरूरत पड़ रही है तो हम लोग myself का प्रयोग करेंगे। इसी तरह से बी का जो रिफ्लेक्सिव केस होगा वो Ourselves होगा। अगर आपको Ourselves मिल रहा है, ourself मिल रहा है या फिर ourself मिल रहा है तो ए इनकरेक्ट होगा। ठीक है, करेक्ट फॉर्म है Ourselves। चलिए इसी तरह से हम यू की बात करते हैं। यू के लिए अगर हमें रिफ्लेक्सिव केस की जरूरत पड़ रही है तो आपको पता होगा you singular होता है और you plural भी होता है। You singular और प्लूरल, प्लूरल दोनों होता है। अगर हमें, अ, प्लूरल सिंगुलर में जरूरत पड़ रही है रिफ्लेक्सिव केस की तो हम लोग yourself का यूज कर रहे करेंगे और प्लूरल में जरूरत पड़ेगी तो Yourselves का हम लोग प्रयोग करेंगे। अगर आपको कहीं भी yourself मिल रहा है, Yourselves मिल रहा है तो ये क्या होगा? इनकरेक्ट होगा। और जिस तरीके से हमें जरूरत पड़ेगी, अगर हमें सिंगुलर की जरूरत पड़ रही है तो हम लोग सिंगुलर यूज करेंगे, अगर हमें प्लूरल की जरूरत पड़ रही है तो हम लोग प्लूरल रेसिप्रोकल प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। चलिए हम लोग देखते हैं सी के लिए। सी के लिए जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होगा वो हर सेल्फ होगा। क्या होगा? हर सेल्फ। अब अगर आपको हर सेल्फ के अलावे हर्स सेल्फ मिल रहा है, हर्स सेल्फ मिल रहा है और हर्स सेल्फ मिल रहा है, तो ये क्या होगा? ये इनकरेक्ट होगा। और इसका अगर आपको करेक्ट फॉर्म यूज करना है तो इसका करेक्ट फॉर्म हर सेल्फ होता है। चलिए हम लोग ही के लिए बात करते हैं। ही के लिए जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है वो himself होता है। यही करेक्ट फॉर्म है। अगर ए मिल रहे हैं तो ए इनकरेक्ट होंगे, इनके स्थान पर हम लोग करेक्ट फॉर्म himself का प्रयोग करेंगे। चलिए हम लोग दे की बात कर लेते हैं। हम लोग इट की बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए जो इट है, इट के लिए हम रिफ्लेक्सिव केस इटसेल्फ का प्रयोग करेंगे। किसका? इट सेल्फ का। इस चीज को आप लोग ध्यान से देखिए। अगर कहीं आपको इट्स सेल्फ मिल रहा है या फिर सेल्फ मिल रहा है या फिर इट्स और सेल्फ मिल रहा है तो ए इनकरेक्ट होगा और इसका जो करेक्ट फॉर्म होगा हम लोग इट सेल्फ यूज करेंगे। चलिए हम लोग दे की बात करते हैं। चलिए हम लोग दे की बात करते हैं। दे के लिए जो हमारा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होगा वो देम सेल्फ्स होगा, यही इसका करेक्ट फॉर्म है। अगर आपको कहीं भी दियर्स सेल्फ मिल रहा है, दियर सेल्फ मिल रहा है या दियर्स सेल्फ्स मिल रहा है तो ए इनकरेक्ट होगा और इसका करेक्ट फॉर्म हम लोग देम सेल्फ्स प्रयोग करेंगे। चलिए हम लोग इनके कुछ एग्जाम्पल्स को देखते हैं। चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल्स को देखते हैं। यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल में क्या लिखा है, the baby, the baby cried itself. क्या लिखा है? The baby cried itself. अब बच्चा जो बेबी है वो क्राइड इटसेल्फ चिल्लाया। अब यहाँ पे देखिए ये जो इटसेल्फ है बेबी के लिए लगा है और बेबी कैसा, अ, नाउन है? जो बेबी होता है, जो इन्फ, अभी इसके लिए हम कुछ नोट देखेंगे। अभी आप फिलहाल समझिए, जब कोई छोटा बच्चा होता है जिसका जेंडर हमें क्लियर नहीं होता है उसके लिए न्यूट्रल जेंडर के प्रोनाउन का प्रयोग होता है। तो इटसेल्फ कैसा है? न्यूट्रल जेंडर के प्रोनाउन का प्रयोग होता है। इटसेल्फ एक न्यूट्रल जेंडर का प्रोनाउन है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है I hurt myself. I hurt myself. तो हमने आपसे डिस्कस किया कि आई के लिए जो भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जाता है वो क्या जाता है? myself. तो आई के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे? myself. इसी तरह से अगर हमें यू के लिए रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की जरूरत पड़ रही है तो सिंगुलर केस में यू के लिए yourself तथा प्लूरल केस में यू के लिए हम लोग योरसेल्फ्स का प्रयोग करते हैं, जैसा कि इसमें किया गया है। चलिए हम लोग इसकी बात करते हैं। He hurts himself. He hurts himself, तो ही के लिए क्या जाता है? himself. चलिए इसी तरह से हम लोग बात करते हैं एवरी वन हर्ट्स himself, ये भी करेक्ट है क्योंकि देखिए जो इनडेफिनिट प्रोनाउन होता है, इनडेफिनिट प्रोनाउन होता है इंडेफिनिट प्रोनाउन के लिए जो हमारी प्रेफरेंस जाती है, जैसे इंडेफिनिट प्रोनाउन है तो इसके लिए हम लोग himself का प्रयोग करते हैं और जब फीमेल हो तो हर सेल्फ का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए हम इसको देखते हैं। वन हर्ट्स वन सेल्फ, तो वन के लिए जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जाता है वो वन सेल्फ जाता है। चलिए हमारे पास कुछ नोट पॉइंट हैं, इन नोट पॉइंट को लेकर के हम चर्चा करते हैं। देखिए कॉमन जेंडर के केस में जब जेंडर कॉमन हो, कॉमन जेंडर यानी कि जैसे डॉक्टर लिखा है, द डॉक्टर है, द टीचर है, तो क्या आप लोगों को द डॉक्टर कहने से ये पता चल रहा है कि मेल की बात हो रही है, मेल डॉक्टर की या फीमेल डॉक्टर की? तो इससे आपको नहीं पता चल रहा है। द टीचर से भी ये बात आपको नहीं क्लियर हो पा रही होगी कि मेल की बात हो रही है, फीमेल की बात हो रही है। तो जब हमें चीज़ें क्लियर ना हो, क्लियर नहीं होती हैं, तो ऐसे नाउन किस कैटेगरी में जाते हैं? कॉमन जेंडर की कैटेगरी में। और जो कॉमन जेंडर होता है, कॉमन जेंडर के लिए अगर सिंगुलर सेंस में, अगर कॉमन जेंडर है सिंगुलर सेंस में हम लोग himself का प्रयोग करते हैं। सिंगुलर सेंस में himself का प्रयोग तथा प्लूरल सेंस में किसका प्रयोग करते हैं? देमसेल्व्स का प्रयोग करते हैं। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा कि अगर नाउन कॉमन है, कॉमन नाउन है, तो कॉमन नाउन में आपको एक बात पता होनी चाहिए, जो हमारी प्रेफरेंस जाती है वो तो मैस्कुलिन जेंडर को जाती है। तो सेम काम इसमें यही हो रहा है, यहाँ पे जो प्रेफरेंस जा रही है वो मैस्कुलिन जेंडर को जा रही है। चलिए अब जैसे सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में अगर वन आ रहा है तो वन का जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है वो क्या होता है? वन सेल्फ। इस बात को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। अब जैसे हमने अभी पहले वाले एग्जाम्पल में बात करी थी, जैसे चाइल्ड है, इन्फेंट का मतलब शिशु होता है, बेबी का मतलब बच्चा, इन्फेंट बेबी के मेल अथवा फीमेल सेक्स का पता ना हो तो यानी कि अगर छोटा बच्चा है, कोई शिशु है, कोई बच्चा है, बेबी है, अगर इसके सेक्स का पता ना हो कि ये मेल है अथवा फीमेल है, तो इसके लिए जो भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होगा वो इटसेल्फ का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? इटसेल्फ का प्रयोग होता है, क्योंकि ये जो है ना न्यूट्रल जेंडर की कैटेगरी में जाते हैं, ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। चलिए हम लोग इसको देखते हैं। अब जैसे एवरीवन है, समवन है, anyone, no one, everybody, somebody, anybody, नोबडी, ये कैसे हैं? कॉमन जेंडर के प्रोनाउन है। कैसे हैं? कॉमन जेंडर के प्रोनाउन हैं। तो इनके लिए अब आपको पता होना चाहिए कि जो कॉमन जेंडर होता है, कॉमन जेंडर, कॉमन जेंडर के प्रोनाउन में जो हमारी प्रेफरेंस जाती है, अब जैसे कॉमन जेंडर है तो कॉमन जेंडर के लिए हमारी जो प्रेफरेंस होती है किसको जाती है? मैस्कुलिन को। तो यहाँ पर himself का प्रयोग करेंगे। हाँ, अगर पता चल रहा है फीमेल है तब हम लोग हर सेल्फ का प्रयोग करते हैं। चलिए अब हम लोग कुछ रूल्स को पढ़ते हैं, कुछ रूल्स को समझते हैं, आप लोग ध्यान से समझिए। अब जैसे जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में नहीं होता है। ये बात आप हंड्रेड परसेंट याद रखिए, इस बात को एकदम जहन में उतार लीजिए कि जो भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में नहीं होता है। तो आप लोग देखिए यहाँ पर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन myself का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हुआ है। किस रूप में हुआ है? सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में। तो आप लोग बताइए क्या यह सेंटेंस करेक्ट है? नहीं, ये सेंटेंस क्या है? इनकरेक्ट है। चलिए इस सेंटेंस को हम लोग करेक्ट करके लिखते हैं। इसका करेक्ट फॉर्म क्या होगा? I am mister Thakur. इसमें क्या था? Myself is mister Thakur. तो ये सेंटेंस इनकरेक्ट था। अब हमने इसको करेक्ट करके लिखा I am mister Thakur. चलिए हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल को देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है? देखिए Vinay and yourself are friends. तो अभी अभी हमने रूल में पढ़ा कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में नहीं होता है। तो यहाँ पर yourself का जो प्रयोग है वो इनकरेक्ट है। इसको हम लोग कैसे करेक्ट करेंगे? करेक्ट करिए, हमने लिखा विनय एंड you, correct किया आर फ्रेंड्स. चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा rule number two. Rule number two में क्या होगा कि जो एपोस्ट्रॉफी होता है, एपोस्ट्रॉफी एस का प्रयोग नहीं होता है, यानी कि जो भी रेसिप्रोकल प्रोनाउन होता है, रेसिप्रोकल प्रोनाउन के साथ एपोस्ट्रॉफी एस का प्रयोग नहीं होता है। इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए ही सोल्ड himself कार, तो ये जो himself है इनकरेक्ट है क्योंकि हमने रूल पढ़ा। रूल क्या है? एपोस्ट्रॉफी एस का प्रयोग नहीं होता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के साथ।
ये क्या है? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। और हमने पढ़ा जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के साथ एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं होता। तो सेंटेंस इनकरेक्ट। इस सेंटेंस को चलिए हम लोग करेक्ट करते हैं। तो करेक्ट कैसे हो जाएगा? ही सोल्ड, उसने बेच दिया क्या? His own car, अपनी कार को। ठीक है, सेंटेंस करेक्ट। चलिए इस तरह से हम लोग इसको देखते हैं। I have painted myself room. तो इसमें आप लोग देखिए और इस सेंटेंस में कहाँ पर एरर है, एरर को आप लोग फाइंड करिए। तो देखिए एरर यहाँ पर है, क्योंकि जो भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के साथ एपोस्ट्रोफी का प्रयोग नहीं होता है, एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं होता है। तो चलिए हम लोग इसको करेक्ट करते हैं। इसका करेक्ट फॉर्म क्या होगा? I have painted my own room. ठीक है, I have painted my own room, I have painted my own room. तो यहाँ पर हमने इसको करेक्ट करके लिखा, इस तरह से सेंटेंस करेक्ट है। चलिए हम लोग नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल क्या है? रूल नंबर थ्री। तो रूल नंबर थ्री क्या है हम लोग समझते हैं। समझिए, जैसे एंजॉय है, pride, absent, present, introduce, busy, avail. Avail का मतलब होता है लाभ पहुंचाना। एड्रेस, प्लूम। प्लूम आप लोगों को पता है क्या होता है? जो धुएं का अंबार होता है। क्या आप लोग देखते होंगे धुएं का जो अंबार होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे प्लूम कहा जाता है। Hurt, cheat, prostrate, resign, apply, acquit, assert verbs के बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग निश्चित रूप से होता है, यानी कि इनके साथ, इनके साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है। यहाँ पे लिखा है प्रोस्ट्रेट, और समझिए प्रोस्ट्रेट का मतलब क्या होता है। प्रोस्ट्रेट का मतलब क्या होता है? पराजित।
यानी कि जो पराजय होती है। चलिए हम लोग इसको समझते हैं, इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। ये जो वर्ब्स आप लोग देख रहे हो, इन वर्ब्स के साथ, इन वर्ब्स के साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है। अब देखिए, ही एंजॉयड, उसने एंजॉय किया, इन द पार्टी, उसने पार्टी में एंजॉय किया। तो एंजॉय आप लोग समझिए क्या है। एंजॉय एक ट्रांजिटिव वर्ब है और ट्रांजिटिव वर्ब को चाहिए ऑब्जेक्ट, और यहाँ पर ऑब्जेक्ट है मिसिंग। तो यहाँ पर जब ऑब्जेक्ट मिसिंग है तो उसके लिए यहाँ पर क्या यूज होगा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं। ही एंजॉयड himself, उसने पार्टी में स्वयं एंजॉय किया। He enjoyed himself in the party, उसने पार्टी में स्वयं एंजॉय किया, खुद एंजॉय किया, ठीक है। तो इस तरह से ये जो वर्ब्स आप देख रहे हो, इनके साथ इनके साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है। चलिए हम लोग और एग्जाम्पल देखते हैं। आप लोग देखिए यहाँ पर लिखा है mister Pathak prides on the results of his son. Mister Thakur, mister Pathak prides on the result of his son. चलिए हम लोग इसको देखते हैं, इसको करेक्ट करते हैं। मिस्टर पाठक प्राइड्स, गर्व करते हैं, himself स्वयं पर। तो यहाँ पर क्या था, ऑब्जेक्ट की मिसिंग थी। यहाँ पर क्या थी, ऑब्जेक्ट की मिसिंग थी। On the results of his son. तो इस तरह से प्राइड्स के साथ भी हम लोग रेसिप्रोकल प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं। चलिए हम लोग रूल नंबर फोर देखते हैं। रूल नंबर फोर क्या है। अब देखिए कुछ ऐसे भी वर्ब्स हैं जिनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग नहीं होता। वे वर्ब कौन कौन सी हैं हम लोग देखते हैं। जैसे ओपन हो गया, सेल है, वाश है, dress, dress, undress, save, concentrate, feel, hurry. ये जो वर्ब्स हैं इनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग नहीं होता है। अब अगर कहीं भी इनके साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग मिले तो इनके बाद, यानी कि ये जो वर्ब हैं इनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग मिले तो सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं। The door opened, the door opened itself, the door opened itself. अब देखिए ओपन वर्ब है, हम लोग रूल्स से देखते हैं, ओपन वर्ब है और ओपन के साथ क्या यूज किया गया है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग किया गया है, तो जो कि सर्वथा गलत है।
इसको हम लोग कैसे करेक्ट करेंगे? द डोर ओपेंड, दरवाजा खुला। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है he shaves himself on Sunday. अब जो सेव्स है वर्ब है और इसके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग नहीं होता है, जो कि यहाँ पर किया गया था, इसलिए सेंटेंस इनकरेक्ट है। तो सेंटेंस को हम लोग करेक्ट कैसे करेंगे? देखिए ही सेव्स ऑन संडे, तो यहाँ से हमने हमारे पास जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन था उसको हमने रिमूव किया और सेंटेंस को करेक्ट किया। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट इसी से संबंधित है, समझिए जैसे एम्फेसिस करना हुआ, एम्फेसिस करना हुआ, एम्फेसिस का मतलब इस पे जो जोर डालना हुआ, जैसे अभी जो सब्जेक्ट है जब हमें इस पे जोर डालना होता है तो इसी को कहते हैं एम्फेसिस करना। तब जैसे ड्रेस है, सेव है, एटसेट्रा के बाद रेसिप्रोकल सॉरी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है। चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। Aditi is old enough to dress herself now. चलिए हम लोग एग्जाम्पल को देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है? Aditi is old enough, Aditi जो है पर्याप्त बूढ़ी हो चुकी है, to dress herself herself now, खुद को तैयार करने के लिए। यानी कि यहाँ पे देखिए एम्फेसिस कर रहा कैसे, खुद को तैयार करने के लिए। यानी कि अदिति जो है, अदिति अब खुद को तैयार करने के लिए काफी बूढ़ी हो गई है। तो यहाँ पर ये जो हरसेल्फ है एम्फेसिस कर रहा है, ठीक है, ये जो ड्रेस नाम की वर्ब है इसको क्या कर रहा है, एम्फेसिस कर रहा है। चलिए हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है? The barber shaves all the people in the town, यानी कि जो टाउन है, जो कस्बा है, उस कस्बे के लोगों को, जो कस्बा है, दी बार्बर सेव्स बन, मतलब सेविंग करता है, ऑल दी पीपुल्स सभी लोगों की, इन दी टाउन, टाउन में, हु जो don't save, don't save themselves, जो खुद की सेविंग नहीं करते, ठीक है। नाई उस घर, उस नगर के उन सभी लोगों की सेविंग करता है जो अपनी सेविंग खुद नहीं करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो सेव है, सेव को कौन एम्फेसिस कर रहा है, देमसेल्व्स। तो इस तरह से एम्फेसिस करने के लिए रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है हमारे पास रूल नंबर फाइव। तो चलिए हम लोग रूल नंबर फाइव की बात करते हैं। रूल नंबर फाइव क्या कहता है? यदि किसी सेंटेंस में वर्ब प्लस प्रीपोजिशन का प्रयोग हो, किसका प्रयोग हो? आप समझिए कोई सेंटेंस है और उस सेंटेंस में वर्ब प्लस प्रीपोजिशन का प्रयोग हो और क्या हो रहा है, जो वर्ब का सब्जेक्ट है एंड जो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है वो सेम पर्सन है अथवा सेम थिंग है। यानी कि वर्ब प्लस प्रीपोजिशन का जो सब्जेक्ट है और जो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है वो क्या है, सेम व्यक्ति है या फिर सेम वस्तु है। तो इस केस में क्या होता है, तो प्रीपोजिशन के बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है। चलिए हम लोग एग्जाम्पल को देखते हैं। My mother must look after herself, मेरी माँ को अपना ख्याल रखना चाहिए। किसका ख्याल रखना चाहिए? अपना ख्याल रखना चाहिए। तो चलिए, my mother must look after herself. चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। अब जैसे अगर इस तरह से यूज कर दिया, my mother must look after her, तो ये प्रीपोजिशन है आफ्टर। आफ्टर क्या है? प्रीपोजिशन होता है। और प्रीपोजिशन के बाद क्या होता है, जब इस तरह का केस हो, यानी कि वर्ब प्लस प्रीपोजिशन का केस हो और किसी सेम व्यक्ति यानी कि वर्ब का जो सब्जेक्ट हो और जो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो किसी सेम पर्सन या थिंग की ओर इशारा कर रहे हो, तो इस केस में रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग होता है, ना कि ऑब्जेक्टिव केस का। तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग किया है, इसलिए सेंटेंस क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। इसी तरह से the Saint open, यानी कि जो संत होते हैं, जो महात्मा होते हैं, हमेशा टास्क बातचीत करते हैं किससे, टू himself, स्वयं से। तो सेम वही केस इसमें भी हो रहा है, इसलिए सेंटेंस करेक्ट है। अब यहाँ पर देखिए the saint often talks to him, तो इसलिए क्या हो गया, ए इनकरेक्ट हो गया। तो यहाँ पर हम लोग himself का यूज करेंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास एक रूल और बचा है, हम लोग इस रूल को समझते हैं। समझिए, जैसे अगर बाई प्लस रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग हो, किसका प्रयोग हो, बाई प्लस रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग हो, तो इसका जो सेंस निकल करके आता है एलोन, विदाउट हेल्प और विदाउट कंपनी के अर्थ में होता है। क्या होता है, जैसे अगर बाई प्लस रिफ्लेक्-, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग हो रहा है तो इसका सेंस क्या निकल करके आता है, एलोन अथवा विदाउट हेल्प या फिर विदाउट कंपनी के अर्थ में होता है। चलिए हम लोग इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है, अब जैसे है he likes to spend time by himself, यानी कि वो जो है, जो समय है, समय को अकेले बिताना पसंद करता है, ठीक है, एलोन के सेंस में। यहाँ पर देखिए शी कैन डू, वह कर सकती है, ऑल दी वर्क, पूरे कार्य, बाई हर सेल्फ, यानी कि यहाँ पर बाई हर सेल्फ का जो यूज हो रहा है विदाउट हेल्प, यानी कि बिना किसी की मदद के। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट रूल है रूल नंबर सेवन। अब जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस का प्रयोग keep, conceal, qualify, spread, rest, stay verbs के बाद नहीं होता है, यानी कि इन सब के बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग नहीं होता है। रूल नंबर सेवन क्या कह रहा है कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग जैसे कीप हो गया, कॉन्सील हो गया, क्वालिफाई हो गया, स्प्रेड हो गया या फिर रेस्ट हो गया, स्टे हो गया, इन वर्ब्स के बाद नहीं होता है। तो चलिए हम लोग इसको एग्जाम्पल को देखते हैं। एग्जाम्पल क्या कह रहा है, I stayed away from my class. तो यहाँ पर देखिए ये जो स्टेड वर्ब है इसके बाद यहाँ पर किसी भी तरह के प्रोनाउन का प्रयोग नहीं किया गया है, तो प्रोनाउन का प्रयोग होता भी नहीं है, लेकिन देखिए इसलिए सेंटेंस करेक्ट है। और इस वाले में देखिए यहाँ पर क्या हुआ, आई स्टेड myself, यहाँ पे myself का यूज हुआ फ्रॉम माई क्लास, तो स्टेड के बाद इसका प्रयोग नहीं होता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग नहीं होता है। चलिए इस तरह से आज की क्लास में हमने सीखा कि जो भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होते हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का प्रयोग हम लोग कैसे करते हैं। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you guys.